मोदी जी के बड़े बुरा सपना आता होगा उनकी देश की जनता जागरूख हो गई है। उन तो चाहते रहें कि सब अशिक्षित रहें, सब अंदकार में रहें, ताकि उनके को कभी जाके सवाल न उठा लें, उनके कभी न बोले कि आपी गलत कर रहें। जो बोल देगा, उनके उठा के जेल में भेज दी है। दिली में केजरी वाल देख लीजिए, जारकण में हेमन सुरेन देख लीजिए, अपने गाजी पूर्ण में अवजाल अंसारी को देख लीजिए। बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि ये जून को जो हम लोग अपना अधिकार इस्तिमाल कर सकते हैं, वो हम लोग को सिर्फ पात साल बाद मिलेगा। पात साल में एक बार आता है। कोई बता पाएगा एक जून को क्या होना है। वोट पढ़ना है, मद्दान होना है। तो मद्दान, मद्दान पाना, मद्दान कर पाना, ये एक लोग तंत्र की शक्ती है, ये लोग तंत्र की रीड की हड़ी है। और ये भाजपा सरकार जो है, वो इसी रीर की हट्टी को तोड़ना चाती है, हमारे सम्मिधान को खतम करना चाती है, ये आप लोग से तो छुपा नहीं है, कि दस साल में हमारे देश में कित्ती गरीबी रही है, कित्ता ब्रश्टचार है, कित्ती बेरोजगारी है, अब आप लोग हाद खड़ा करके बताईए कि कौन-कौन महेंगाई से परिशान है, तस साल में कौन-कौन महेंगाई से परिशान है, सब परिशान है, ठीक है, और कौन-कौन बेरोजगारी से परिशान है, हाद खड़ा करके बोले लोग, सभी लोग परिशान है, अरे तो भाई कोई इस दस साल में खुश रहा है, कोई नहीं खुश रहा है, अडानी अंबानी, हम इसी पर आना चाह रहे थे, बोधी जी का कहना का सबका साथ सबका विकास यही ना रथा ना उनका उस सबका साथ सबका विकास नहीं किये है उकेवल कुछ पुझी पतियों का साथ पुझी पतियों का विकास किये है जो सामतवादी सोच रखते वाले हैं उनका साथ उनका विकास किये है जो सांप्रदाइक, थाकत हैं, उनका साथ उनका विकास कीए हैं तो जब ये सरकार सबका साथ नहीं दे सकती, तो क्या इस सरकार को सथा में रहना चाहिए? नहीं रहना चाहिए ना तो उसको कैसे हाट आएंगे सथा से, बताएए तनी आप लोग वोट से ना तो बस एक जून को हम सब को साइकिल का बटन दबाना है, इंडिया कट बंधन के बारे में पता है आप लोग को, पता है नो, चली अच्छी बास है, बड़े जागरूख लोग है, मोदी जी के बड़े बुरा सपना आता हुगा, उंगी देश की जनता जागरूख हो गई है, केजरीवाल देख लीजिए, जारकण में हेमन सुरेन देख लीजिए, अपने गाजी पुर्मवदार अंसारी को देख लीजिए, तो एक जून जो है, वो हम लोग के पास एक अफसर है, इस भाजपा सरकार को, इस तादर शाही सरकार को, हम लोग सत्ता से हटा जे, जब हम दू करोर रोजगार देंगे, तो आप लोग तो कहरें किसी को रोजगारी नहीं मिला, तो उनका दू करोर रोजगार कहा गया, हम बताते हैं कहा गया, अमिर्शा के बेटे के पास गया, है ना, बोलीं आप लोग, है ना, कहते रहे महंगाई हटाएंगे, महंगाई आहरे हैं माहिला टीम की दो सबसें करें को सपता में तो कैसे चलेगा घ्रणम लोग का माबाप अपने बच्चों को रात दिन पढ़ा लिखां करके बढ़ा करते हैं कि वह भाई करके परहा हाज कि जब भाई हो जाएगा तप उनौकरी पाएगा उन रोजगार पाएगा तू हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेगा लेकिन ही सरकार का करती है योधना लाती अगनी भीर का मोदी जी खुद हो गए कित्ते साल के हो गए हैं तेहतर साल के हो गए हैं अब बनना चाहते हैं तीसरी बार परधान मंत्री और हमारे यूवा लड़के लोग हैं उनहें के वो चार साल में रिटार करके घर भेज़ देना चाहते हैं तो एक जून को अपने मत का अधिकार इस्तिमाल करके साइकेल का बटन दबाईएगा अफजानमसारी को विजय बनाईएगा ताकि केंद्र में इंडियागणध्ण की सरकार बन सकें। अब यहां से वैसे बात नहीं करें हम यह बताएंगे कि इंडिया गटबंदन की सरकार बनेगी तो महिलाओं को घर की एक महिला के खाते में सालाना एक लाख रुपए जो कि शारे 8000 रुपए होगा वो दिया जाएगा बिजली 300 यूनिट तक के फ्री कर दी जाएगी किसानों का कर्ज माफ होगा उनको पेंशन मिलेगा और तोर जो किसान से संबंदित वस्तुएं हैं या चीजें हैं जैसे बिया हो गया, खाथ हो गया उस सब पर जो टैंस लगा है मोदी जी इना जानते कि उनकी उपलब्दी जो हर एक गरीब के पेट पे लाग बनके मारती है तो सिचानों के उपर से टैंस अठा दिया जाएगा जो मन्रेगा के मज़्दूर है जिनको अभी ये सरकार 235 रुपए देटी इतनी महंगाई में और 200 रुपए का तो दाल ही मिल जाता तो 232 रुपए का करता होगा हम पता नहीं का बोले होपे ओके बढ़ा करके 400 रुपए हो जाएगा इंडिया कट पंजन कि सरकार बनते ही चाती जंगरना होएगी जिसमें सभी अल्फ संक्यक निशाद समुदाय के लोग बिन समुदाय के लोग और आधी जितने भी समुदाय के लोग है जो अल्फ संक्यक है जो पिछड़े हैं उनका चाती जंगरना हो करके उनके संक्या पर अनुसार उनको सम्मान और अधिकार दिया जाएगा यूवा लोग जो अपनी पढ़ाई पूरी कर चुके हैं उनको ट्रेनिंग दे करके सालाना एक साल के लिए एक लाख रुपए जो कि सार्याथ हजार रुपए होता है वो दिया जाएगा तो आप इन्ही योजनाओं को पढ़िएगा भी हमने बहुत कम बताई हैं लेकिन अब जो आप पढ़ेंगे पूरो कर तब आपको पता सेलेगा कि कैसे ये योजनाओं आपके हित में बनी हैं महिलाओं को मद्दे नजर रखके बनाई गई है, युवाओं को मद्दे नजर रखके बनाई गई है, ये किसानों को मद्दे नजर रखके बनाई गई है, तो एक जून को हम बस यही बोलना चाहेंगे, कि वक्त आ गया है परिवर्तन का, वक्त आ गया है तक्त बदलने का, औ झाल झाल